हेलो आज हम बात करेंगे रियल मीड इवाइस के साउंड एंड स्पीकर के बारे में अगर आप लोग को साउंड से रेलेटेड या फिर स्पीकर से रेलेटेड कोई भी प्रॉब्लम या फिर कोई भी समस्य आ रहे होगी तो आप लोग इस वीडियो साथ बने रहे तो चलिए सब्सक्राइड है इसको बऑल सकता है बहुत से नहीं सबस्क्राइज करने के लिए मैं अब कुस्छ यहां पर पॉइंट बता दू कि अगर आप लोग के फोल में hardware से problem है तो आप लोग को जो है इसको service center दे की solve यहाँ पर करना पड़ेगा और अगर software से related problem है तो मैं आप लोग को यहाँ पे कुछ tricks बताने हो लाओ जिससे आप लोग इस problem को solve यहाँ पर कर सकते हैं बट hardware की problem software solve नहीं की जाती है आप लोग को इसको service center यहाँ पर भीजना ही पड़ेगा सबसे पहले आप लोग यहाँ पर trick देख लिजेगा कि मैं आप लोग को सिट्रिक यहाँ बताने हो लाओ आप लोग जैसे यहाँ पर sound and vibration पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोग चेक आउट कर लिजेगा कि आप लोग ने कहीं से sound वागरा बन तो नहीं किया या फिर volume वागरा एकदम कम ही तो नहीं है या फिर आप लोग की phone में एकदम off ही आप लोग ने रख दिया है तो यहाँ पर सब चीज़ ठीक थाक तो है या फिर नहीं है अगर आप लोग की phone में जो sound या फिर vibration जो यहाँ पर वागर नहीं कर रहा तो इसके लिए आप लोग क्लिक करें और first में जो option है हमारा reset system setting only simply क्लिक करके आप लोग जो है password अपना इंटर करें और only setting को reset करें इसमें क्या होगा कि कि आप लोग ने जो भी चेड़ चाड़ किया हो साप्टवेर में सैटिंग में sound and vibration की तो यहां से जो एकदम बाइडिफॉल्ट यहां पर हो जाती है को जो है mobile को sorry center यहां पर बेजना पड़ेगा एंड इस टाप से आप लोग अपने realme की device में जो है इस टाप की problem solve यहां पर कर पाएंगे उमीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंदेगे